दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर नोटों की छपाई कब, कैसे और कहां की जाती है? और जब सरकार नोटों की छपाई कर सकती है तो वह और नोट छापकर देश की गरीबी को दूर क्यों नहीं कर देती? दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इन सभी सवालों के जवाब देने जा रहे हैं, तो बने रहिए इस वीडियो के साथ अंत तक। कौन छापता है नोट? यह बात तो अमूमन सभी लोग जानते हैं कि भारतीय करेंसी के नोट भारत सरकार और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा छापे जाते हैं। बता दें कि यह सिर्फ सरकारी प्रिंटिंग प्रेस में ही छापे जाते हैं। नोट बनाने के लिए कागज का नहीं बल्कि कपास का यूज किया जाता है। शायद आप नहीं जानते होंगे कि देश भर में 4 जगह नोटों की छपाई की जाती है: नासिक, देवास, मैसूर व सालबोनी, जो पश्चिम बंगाल में है। इन्हीं प्रिंटिंग प्रेस में नोटों की छपाई का काम किया जाता है। आपके मन में यह सवाल भी आ सकता है कि नोट छापने के लिए पेपर और स्याही कहाँ से आती है और उसमें कौन सी स्याही का प्रयोग किया जाता है। भारत के नोट में लगने वाला अधिकतर पेपर जर्मनी, जापान और यूके से आयात किया जाता है। हालांकि भारत की भी एक सिक्योरिटी पेपर मिल होशंगाबाद में मौजूद है, जो नोट और स्टाम्प के लिए पेपर बनाती है। नोट छापने वाला पेपर साधारण पेपर से बिल्कुल अलग होता है। नोट बनाने के लिए कागज की जगह कपास का यूज किया जाता है ताकि नोट लंबे समय तक चल सके। तो दोस्तों, नोट छापने की स्याही का आयात मुख्य रूप से स्विट्जरलैंड की कंपनी SICPA से किया जाता है, जिसमें इंटैग्लियो, फ्लोरोसेंस और ऑप्टिकल वेरिएबल इंक का इस्तेमाल किया जाता है। जानकारी के लिए यह भी बता दें कि आयात होने वाले स्याही के कंपोजिशन में हर बार बदलाव करवाया जाता है। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि कोई भी देश इसकी नकल न करके फर्जी नोट न छाप सके। इंटैग्लियो इंक का इस्तेमाल मुख्य रूप से नोट पर दिखने वाली महात्मा गांधी की तस्वीर छापने में किया जाता है। फ्लोरोसेंस इंक का उपयोग नोट के नंबर पैनल की छपाई के लिए किया जाता है। ऑप्टिकल वेरिएबल इंक का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है कि इस नोट की नकल न हो पाए। नोट छपाई का इतिहास देखें तो ब्रिटिश सरकार ने साल 1862 में पहला नोट छापा था, जो कि यूके की एक कंपनी द्वारा छापे जाते थे। युद्ध के चलते सरकार चांदी का सिक्का ढालने में असमर्थ हो गई और इसलिए 1917 में पहली बार 1 रुपए का नोट लोगों के सामने आया, जिसे चांदी के सिक्के के बदल के रूप में चलाया गया। साल 1917 के 30 नवंबर को 1 रुपए का नोट सामने आया, जिस पर ब्रिटेन के राजा जॉर्ज पंचम की तस्वीर छपी थी। हालांकि इस नोट की छपाई को पहली बार 1926 में बंद किया गया क्योंकि इसकी लागत अधिक थी। इसके बाद इसे 1940 में फिर से छापना शुरू कर दिया गया, जो 1994 तक जारी रहा। फिलहाल भारत में नए सिक्के छापने का अधिकार रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास है। 1 रुपए को छोड़कर सभी नोट RBI छापता है, जबकि 1 रुपए का नोट भारत सरकार के वित्त मंत्रालय की ओर से छापा जाता है। आपको जानकर हैरानी होगी कि RBI 10,000 रुपए तक के नोट छाप सकता है और इसे बड़े नोट छापने के लिए सरकार से इजाजत लेनी होती है। अब फिर उसी सवाल पर आते हैं, जब सरकार नोट छाप ही सकती है तो अधिक से अधिक नोट छापकर देश की गरीबी को खत्म क्यों नहीं कर देती? मगर ऐसा नहीं होता कि जब भी देश में गरीबी को मिटाना हो तो नए नोट छाप दो। ऐसा करने से अर्थव्यवस्था गड़बड़ा जाएगी। इससे वहां की करेंसी की कीमत काफी ज्यादा कम हो जाती है और महंगाई के रेट भी काफी बढ़ जाते हैं। दरअसल नोट छापने का काम एक सुनिश्चित प्रक्रिया के आधार पर किया जाता है। इसमें सरकार और RBI GDP, विकास दर, राजकोषीय घाटा आदि के आधार पर तय करते हैं कि आखिर कितनी बढ़ोतरी होनी चाहिए।
जानकारी के लिए बता दें कि रिजर्व बैंक साल 1956 से करेंसी नोट छापने के लिए मिनिमम रिजर्व सिस्टम के तहत करेंसी की छपाई करता है। इस नियम के मुताबिक करेंसी नोट प्रिंटिंग के अगेंस्ट मिनिमम 200 करोड़ रुपए का रिजर्व हमेशा रखना जरूरी होता है। इसके बाद ही रिजर्व बैंक करेंसी नोट छाप सकता है। तो दोस्तों, आपको आज की ये जानकारी कैसी लगी, अपनी राय COMMENT करके जरूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए।